यह और बढ़ अच्छा पे फ्रेशन पास से पर रहां यहां देखो, upon में sin x into cos x लिखता हूँ तो cos x से अब multiply भी गर दो, divide भी कर दो यहां cos square x हो जाएगा, यहां cos x sin upon cos कितना होता है? 10x और upon में cos square x हो तो अपर जागे sin square x सो जी, यह देखो, z को अगर मैं 10x पानता हूँ तो d z मेरा क्या हो जाएगा? 6 square x तो integration हो जाएगी, ln 10x plus c ln 10x plus c, this is your answer